नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड नर्सिंग की BSc NURSING कोर्सेज के बारे में। इसका Eligibility क्राइटेरिया क्या है, टोटल सीट कितनी है गवर्नमेंट के लिए, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, सिलेबस क्या है और साथ ही इसकी Fees क्या लगेगी, तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम जो UTTRAKHAND Bsc Nursing का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। ये जो यूनिवर्सिटी है Hemvati Nandan Bahuguna Uttarakhand medical education university Dehradun में है। तो ये प्रतिवर्ष BSc nursing, post basic BSc nursing, MSc nursing, बाकी के जो जितने भी मेडिकल से रिलेटेड जो कोर्सेज हैं उनके लिए एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाती है। तो इसका ऑफिशियल लिंक है, आप ये लिंक है वो यूआरएल बार में फिल करके किसी भी ब्राउजर में आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। तो प्रतिवर्ष ये गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज दोनों के लिए एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं। फिर उसके बाद में जो काउंसलिंग की प्रोसेस है उसके माध्यम से आपका एडमिशन प्रोसीजर है वो कंप्लीट किया जाता है। तो बाकी की जो भी अपडेट है दोस्तों वो आपको इस वेबसाइट पे मिलेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको किस तरीके से अप्लाई करना है, exam schedule, entrance exam result, बाकी का सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है। बाकी की अगर आप अदर गूगल से कोई भी अदर ब्लॉगिंग वेबसाइट है या न्यूज़ पोर्टल है, अगर वहाँ पे कोई भी भ्रामक अफवाह फैलाई जाती है, न्यूज़ फैलाई जाती है, तो उन पे आपको बिलीव नहीं करना है। जो भी न्यूज़ या जो भी अपडेट आपको यहाँ पे दी जाएगी वही ऑथेंटिक रहेगी, बाकी की आपको अफवाहों पे ध्यान नहीं देना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ये प्रोस्पेक्ट जारी किया गया था। तो इसमें MSc nursing, NPCC, BSc nursing, post basic BSc nursing के लिए एंट्रेंस एग्जाम वो कंडक्ट करवाया जाता है, प्रतिवर्ष करवाया जाता है दोस्तों। तो इसमें क्या Eligibility क्राइटेरिया रहने वाला है, किस तरीके से सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। अगर आपको कोई भी इशू है तो आपको ये हेल्पलाइन नंबर है, आप इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इनकी ईमेल आईडी भी है, तो इन पे भी आप मेल करके इनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको पहले ही बता दी है, तो आप इसको विजिट करके जो भी इन्फॉर्मेशन है, जो भी अपडेट है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके Eligibility क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों, BSc NURSING कोर्स के लिए मैंने जैसा ही बताया काफ़ी सारे कोर्सेज हैं, एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा एडमिशन प्रोसीजर कंप्लीट किए जाते हैं। तो इसमें जो सबसे पहले है, अभ्यर्थी भारत का नागरिक होना चाहिए। आयु सीमा है इसमें आपके सत्रह वर्ष मिनिमम है, मैक्सिमम नहीं दे रखी। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपके टेन प्लस टू होना चाहिए। टेन प्लस टू में आपके PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY है वो कंपलसरी है और इसमें आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स हैं वो आपको ज़रूरी है इसमें। और अदर जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनको इसमें कंसेशन भी दिया गया है। तो इसमें आपको कौन-कौन एलिजिबल होंगे तो दोस्तों वो आप चेक कर सकते हैं। उत्तराखंड राज्य के ऐसे स्थायी या मूल निवासी अभ्यर्थी जिनके द्वारा हाई स्कूल टेन प्लस टू अथवा समकक्ष परीक्षाओं में से कोई एक अथवा दोनों उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थित किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उत्तीर्ण की हो। तो अगर कोई भी उत्तराखंड का रेजिडेंशियल है और उसने बाहर किसी स्टेट से अगर अपनी टेन प्लस टू की है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेगा। और ऐसे व्यक्ति जो उत्तराखंड राज्य के मूल निवासी नहीं है लेकिन उन्होंने टेन प्लस टू है उत्तराखंड राज्य से इलेवंथ और ट्वेल्थ की वो उत्तराखंड राज्य से की है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और उत्तराखंड राज्य के ऐसे स्थायी या मूल निवासी जिन्होंने टेन प्लस टू दोनों परीक्षाएं उत्तराखंड राज्य की किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से की है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। तो इसमें PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY है वो इसमें आपके पास में होना चाहिए। अब पोस्ट बेसिक बीएससी का आप देख सकते हैं कि इसमें आपके टेन प्लस टू है और साथ ही आपकी जीएनएम होनी चाहिए। तो ये होगी दोस्तों आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात। दोस्तों इसके सिलेबस की बात करें तो इसका सिलेबस है वो आपका टेन प्लस टू मतलब कि इलेवंथ और ट्वेल्थ बेस्ड रहेगा, जिसमें आपके साइंस, आपके PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY रहेगा। BIOLOGY में आपके बॉटनी और जूलॉजी दोनों रहेंगे और टोटल क्वेश्चन आपके हंड्रेड क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे इसमें। तो ये दो ट्वेंटी ट्वेंटी टू का आपका इसका ये प्रोस्पेक्ट जारी किया गया है। तो अभी आपके मन में ये आ रहा होगा कि सर इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से रिलीज़ किए जाएंगे। तो दोस्तों इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके अगस्त या सितंबर में हंड्रेड परसेंट जारी कर दिए जाएंगे। और कुछ बच्चों के मन में तो ये भी इश्यू आ रहा होगा या डाउट आ रहा होगा कि सर क्या नीट के बेसिस पे होगा क्या। तो दोस्तों इससे संबंधित अभी तक कोई भी अपडेट जारी नहीं की गई है कि नीट के बेसिस पे होगा, लेकिन जितना मेरा ओपिनियन है कि ये नीट के बेसिस पे कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा, क्योंकि उत्तराखंड में काफ़ी सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं और साथ ही प्राइवेट कॉलेज भी है। तो प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों कॉलेज में एडमिशन प्रोसेस है दोस्तों वो आपका इसी यूनिवर्सिटी के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। तो प्राइवेट कॉलेज है वो पृथक रूप से अगर अपनी अपनी वेबसाइट पे काउंसलिंग प्रोसेस कंप्लीट करवाएंगे तो वो काफ़ी कॉस्टली रहेगा। तो इस वजह से आपका UTTRAKHAND Bsc Nursing या जो अदर कोर्सेज है उनके लिए नीट के बेसिस पे आपका एडमिशन लेना मुश्किल है। अब दोस्तों इसके जो परीक्षा केंद्र आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो कहाँ कहाँ पे आएंगे, तो आप देख सकते हैं उत्तराखंड का है तो देहरादून में, गढ़वाल में, नई टिहरी, गोपेश्वर, हरिद्वार, हल्द्वानी, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, रामनगर, रानीखेत। तो ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर रहेंगे इसमें जहाँ पे आपका एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। अब नेक्स्ट दोस्तों आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपको ऑनलाइन ही डाउनलोड करना होगा। तो इसकी डेट वगैरह वो सारी जैसे ही कोई अपडेट आएगी आपके एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड या अदर अपडेट, तो वो आपको हमारे चैनल पे वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, या आपको इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे भी इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम को ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि वहाँ पे समय समय पर आपको अपडेट मिलती रहती है। बिना किसी भी अपडेट के दोस्तों आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने से वंचित रह जाते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन अपडेट आए तो वो आपको समय पर मिल सके। अब इसके दोस्तों सीट मैट्रिक्स की बात कर लेते हैं, कौन से कॉलेज में कितनी सीटें हैं। तो दोस्तों ये जो मैं बता रहा हूँ वो गवर्नमेंट कॉलेज हैं।
जो प्राइवेट कॉलेज है उनमें भी किस तरीके से प्रोसीजर रहेगा वो भी मैं बताऊंगा। तो ये state college of nursing Dehradun है, इसमें बीएससी नर्सिंग कोर्स कंडक्ट करवाया जाता है, इसमें 60 सीट है। राजकीय कॉलेज ऑफ नर्सिंग हल्द्वानी में बीएससी नर्सिंग के लिए 50 सीट है। राजकीय कॉलेज ऑफ नर्सिंग टिहरी, इसमें बीएससी नर्सिंग 40 सीट है। राजकीय कॉलेज ऑफ नर्सिंग चमोली है, बीएससी नर्सिंग 40 सीट है। राजकीय college of nursing Pithoragarh BSc nursing 30 seat है। राजकीय college of nursing Almora BSc nursing 40 seat है। इसमें state college of nursing Dehradun है, इसमें एमएससी नर्सिंग कंडक्ट करवाया जाता है, मात्र 18 सीट है। और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए दोस्तों स्टेट कॉलेज ऑफ नर्सिंग जो गवर्नमेंट कॉलेज है इसमें मात्र 30 सीट है, वो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए। और इसके अलावा ये तो दोस्तों हो गई आपकी जो आठ कोर्सेज, आठ कॉलेज हैं वो आपकी गवर्नमेंट कॉलेज हो गई। इनके अलावा अगर निजी जो प्राइवेट कॉलेज हैं तो उनकी बात करें तो उनमें आपके जो 50% सीटें हैं वो आपका इस यूनिवर्सिटी के द्वारा फिल की जाएगी। 50% सीटें वो काउंसलिंग के माध्यम से आपकी फिल की जाएगी और बाकी की जो 50% सीटें हैं प्राइवेट कॉलेज में वो आपकी मैनेजमेंट कोटा के तहत या तो वो जैसे भी प्राइवेट कॉलेज अपने बेस पे एडमिशन देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। तो इसमें जो 50% सीटें हैं सभी प्राइवेट कॉलेज में, काफ़ी सारे प्राइवेट कॉलेज हैं दोस्तों, तो उनमें 50% हैं वो आपकी इस गवर्नमेंट कॉलेज की जो काउंसलिंग प्रोसेस उसके माध्यम से आपकी सीटें फिल की जाएगी। अब इसके Fees स्ट्रक्चर की बात करें कि आपकी जो एनुअल Fees है वो कितनी रहने वाली है बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए, तो आप यहाँ पे जैसा कि चेक कर सकते हैं आपकी जो एडमिशन या रजिस्ट्रेशन Fees है वो आपकी 150 रहेगी, ट्यूशन Fees है वो आपकी 4500 रहेगी, लाइब्रेरी Fees है 300, लेबोरेटरी Fees 375, cultural activity fees है वो आपकी 150 रहने वाली है। और नेक्स्ट अगर बात करें इसमें जो आइडेंटिटी कार्ड आपको मिलेगा उसके 38 रुपीज़ है। सिक्योरिटी या कॉशन मनी है जो रिफंडेबल है वो आपकी 3000 है, ये 3000 आपका जो कॉशन मनी ली जाती है रिफंड कर दी जाएंगी। हॉस्टल सिक्योरिटी है वो आपकी पंद्रह सौ रुपये, ये भी आपको रिफंड कर दी जाएगी। और इसके अलावा जो एग्जामिनेशन Fees है वो आपकी एज पर यूनिवर्सिटी गाइडलाइंस के तौर पे ली जाएगी। हॉस्टल रेंट है वो आपका अठारह सौ रुपये है। मेस Fees है वो आपकी स्टूडेंट जैसे कोऑपरेटिव करेंगे उस बेसिस पे रहेगी। और ट्रांसपोर्टेड चार्ज है वो आपके जैसे रिक्वायर्ड होगा उस तरीके से। तो इसमें जो आपकी टोटल ये Fees रहेगी वो ग्यारह हज़ार आठ सौ तेरह रुपये है वो आपकी पर ईयर रहने वाली है। तो इस बेसिस पे आप अपना एडमिशन प्रोसीजर है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर देखा जाए ये दोस्तों आपकी ग्यारह हज़ार आठ सौ तेरह रुपये हैं। इसके अलावा अगर आप ए एन एम कोर्सेज की या अदर की बात करें तो आप ये चेक कर सकते हैं यहाँ पे कितनी Fees रहने वाली है। और प्राइवेट कॉलेज की दोस्तों अलग से Fees है क्योंकि 50% सीटें हैं वो आपकी जो हेमवती बहुगुणा यूनिवर्सिटी के द्वारा फिल की जाएगी और 50% हैं वो मैनेजमेंट कोटा के तहत फिल की जाएगी, तो उनकी जो Fees है वो ज़्यादा रहने वाली है। तो इसके रिगार्डिंग दोस्तों कोई भी अपडेट आएगी, अब आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म वो जैसा मैंने आपको बताया अगस्त या सितंबर में आपके फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। और दोस्तों इसका जो आपको स्टडी किस तरीके से करनी है जिससे कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके, तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ई बुक प्रोवाइड करवा रखी है दोस्तों। आप अगर उसको इलेवंथ और ट्वेल्थ बेस्ट है जो आपका सिलेबस है उसी के बेसिस पे तो अगर आप उसको रीड करते हैं अच्छे से तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। आप उसी को फॉलो कीजिए, ना कि अदर अदर जैसे कि आप इस बुक को भी रीड करेंगे, सेकंड बुक को, थर्ड बुक को, तो इससे अच्छा एक बुक को फॉलो कीजिए, उससे एक से दो बार तीन बार उसको रिवाइज कीजिए और हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इधर उधर भटने की भटकने की भी आपको आवश्यकता नहीं रहेगी। तो दोस्तों ये अपडेट थी UTTRAKHAND Bsc Nursing से रिलेटेड किस तरीके से आपको क्या प्रोसीजर रहेगी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।